नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप जुड़ चुके हैं Bihari news के साथ। बिहार में कोरोना फिलहाल रुकने का नाम नहीं ले रहा है। कुल पॉजिटिव मरीजों की संख्या बिहार में 12,500 को पार कर गई है। कल जहां कोरोना के पूरे बिहार से 280 नए मामले सामने आए थे, वहीं पिछले 24 घंटे पूरे बिहार में कोरोना सैंपल की जांच की गई है, जिसमें से 385 नए मामले आज सामने आए हैं।
5168,
हालांकि इसमें से 3 ऐसे मामले भी आए हैं जो बिहार के बाहर के थे, लेकिन उनका सैंपल बिहार में कलेक्ट किया गया था। Bihar health department ने जो जानकारी दी है उसके अनुसार बिहार में कोरोना से संक्रमित कुल मरीजों की संख्या 12,525 हो गई है। कोरोना से जान गंवाने वालों की संख्या बिहार में 100 को पार कर हो गई है।
101, 9338,
वहीं कोरोना मरीज कोरोना को हराकर ठीक हो चुके हैं और बिहार में अभी कुल कोरोना के जो एक्टिव केस हैं उनकी संख्या है।
3088,
बिहार का रिकवरी रेट राष्ट्रीय औसत से कहीं ज्यादा अच्छा। बिहार का रिकवरी रेट लगभग फीसदी है, जबकि राष्ट्रीय औसत लगभग 60% का है।
74।
अगर जिलेवार बात करें तो पूरे बिहार से जो 385 नए कोरोना मरीज आज मिले हैं उसमें अरवल नए केसेस 2, अररिया 3, बांका 11, भागलपुर 26, भोजपुर 7, बक्सर 4, दरभंगा 1, ईस्ट चंपारण 11, गया 29, गोपालगंज 3, हैदराबाद जिसका सैंपल भागलपुर में कलेक्ट किया गया था 1, जमुई 2, जहानाबाद 8, झारखंड जिनका सैंपल एक गया में कलेक्ट किया गया था 1, कैमूर 1, कटिहार 24, खगड़िया 2, किशनगंज 7, लखीसराय 5, मधेपुरा 2, मधुबनी 25, मुंगेर 30, मुजफ्फरपुर 15, नालंदा 2, नवादा 7, पटना 56, पूर्णिया 4, रोहतास 2, सहरसा 3, समस्तीपुर 8, सारण 14, शेखपुरा 10, सीतामढ़ी 13, सिवान 19, सुपौल 21, उत्तर दिनाजपुर जो कि जिनका सैंपल कलेक्ट किशनगंज में किया गया था 1, वैशाली 2, वेस्ट चंपारण 3। बिहार में कोरोना का चैन अभी ब्रेक होता नहीं दिख रहा है, इसलिए आपसे अनुरोध है कि बेवजह बाहर ना निकलें। अगर निकल रहे हैं तो मास्क जरूर लगाएं, साबुन से समय पर हाथ धोते रहें, क्योंकि इस कोरोना काल में ये सावधानियां आपके और आपके परिवार और बिहार की सुरक्षा के लिए अधिक जरूरी है। बिहार से जुड़ी खबर से अपडेट रहने के लिए जुड़े रहिए Bihari news के साथ। धन्यवाद।